इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और रक्त संचार में सुधार करता है। यह कैमिकल मेसेंज के काम को भी ब्लॉक करता है जो चक्कर आना में चक्कर आने के लिए जिम्मेदार है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार ले और हो सके तो रोज एक ही समय पर। कोई खुराक न छोड़े। लेकिन अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो आपको जैसे ही याद आए इसे ले ले। इलाज का पूरा कोस खत्म करें और अपने डॉक्टर से बात किये बिना अचानक इस दवा को बंद न करें। इस दवा का उपयोग करने के कुछ सामाने साइड इफेक्ट मुह सूखना और पेट में दर्ध हैं। ड्राइनस दूर करने के लिए अधिक पानी पीने, हमेशा शुगर कैंडी साथ रखने या मौकिक स्वच्छता बनाए रखने की सलाह दी जाती है। इससे चक्कर और नीन भी आ सकते हैं। इसलिए जब तक आपको पता ना हो कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है त तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। अगर आप किसी अन्य दवा का सेवन नियमित रूप से कर रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। क्योंकि इससे इस दवा के असर करने के तरीके में बाधा पर सकती है। गर्भवती या स्तनपान करने वाली माताओं को इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नो नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।